हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है अपने ही चैनल GK Madhika पर। दोस्तों आज के इस वीडियो में किरण पब्लिकेशन बुक से आरआरबी टेक्नीशियन एग्जाम 2024 के लिए सेट नंबर 8 देखेंगे, जिसमें दोस्तों 40 जीके जीएस का क्वेश्चन देखेंगे और 10 जीके का देखेंगे। तो वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा, इसलिए वीडियो के अंत तक देखिएगा। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए आज के वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों पहला प्रश्न है, यदि एक गेंद को 40 मीटर प्रति सेकेंड के वेग के साथ ऊपर की ओर फेंका जाता है तो 6 सेकेंड के बाद उसके विस्थापन का परिमाण कितना होगा? तो 6 सेकेंड के बाद उसके विस्थापन का परिमाण निकालना है, यानी 6 सेकेंड के बाद जो गेंद ऊपर कितना दूरी जाएगा निकालना है, ठीक है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर ऑप्शन एक हो जाएगा 60 मीटर। अब कैसे होगा दोस्तों, तो यहाँ पर दोस्तों 40 मीटर प्रति सेकेंड के वेग से जो है गेंद को ऊपर की ओर फेंका जाता है, तो प्रारंभिक वेग यानी यू का वैल्यू मालूम है 40 मीटर पर सेकेंड, ठीक है, 40 मीटर पर सेकेंड। समय 6 सेकेंड दिया गया है, टी बराबर 6 सेकेंड, ठीक है, और जी का वैल्यू दिया गया 10। तो दोस्तों गति का जो है दूसरा समीकरण लगाएंगे। गति का दूसरा समीकरण होता है एस बराबर U T plus half A T square होता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर ध्यान देना दोस्तों कि यहाँ जी यानी गुरुत्वीय त्वरण की बात किया जा रहा है, तो ए का वैल्यू क्या लेंगे, नेगेटिव में लेंगे। अब नेगेटिव में क्यों लेंगे, यानी माइनस जी लेंगे। माइनस जी क्यों लेंगे, क्योंकि वस्तु ऊपर की ओर फेंका जाता है। अगर कोई वस्तु नीचे से ऊपर की फेंका जाएगा तो ए बराबर माइनस जी लेंगे, अगर ऊपर से नीचे फेंका जाएगा तो प्लस जी लेंगे, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा। तो दोस्तों यहाँ पर एच बराबर क्या हो जाएगा, U T minus half G T square हो जाएगा, ठीक है। अब सभी का वैल्यू रखेंगे, यू का वैल्यू 40 दिया गया है, टी का वैल्यू 6 दिया गया है, minus half G T square, G का 10 दिया गया है, टी का स्क्वायर यानी 6 का स्क्वायर 36 हो जाएगा। काट देंगे, 10 कटेगा 5 बार में, ठीक है। अब यहाँ पर दोस्तों गुना करेंगे, छः चौक चौबीस, दो सौ चालीस माइनस इसको गुना करेंगे तो 180 आएगा। अब इसको घटाएंगे तो दोस्तों 60 मीटर आ जाएगा। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन एक हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है, यदि किसी गतिमान वस्तु पर कोई बल आरोपित नहीं है तो यह किसके कारण रुक जाती है? तो दोस्तों यदि किसी गतिमान वस्तु पर कोई बल आरोपित नहीं है तो यह जो है किसके कारण रुक जाती है, तो घर्षण के कारण, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन एक हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक समान गति से घूर्णित शाफ्ट में धागे से एक गेंद बंधी है। शाफ्ट के अचानक रुकने पर धागा शाफ्ट पर लिपटने लगता है और गेंद का कोणीय वेग क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, घट जाएगा, स्थिर रहेगा, शून्य हो जाएगा। तो दोस्तों इसका राइट आंसर ऑप्शन एक हो जाएगा, बढ़ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है, जड़त्व आघूर्ण निर्भर करता है। जड़त्व आघूर्ण जो है किस पर निर्भर करता है? ऑप्शन में दिया गया कोणों के वितरण पर, द्रव्यमान पर, घूर्णन अक्ष की त्रिज्या पर, उपयुक्त सभी। तो दोस्तों इसका राइट आंसर ऑप्शन 4 हो जाएगा, उपयुक्त सभी। यानी दोस्तों जड़त्व आघूर्ण जो है निर्भर करता है कणों के वितरण पर, द्रव्यमान पर, घूर्णन अक्ष की त्रिज्या सभी पर, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक किलोग्राम मात्रा को 9.8 मीटर ऊंचाई तक उठाने में लगभग कितना कार्य किया जाएगा? तो लगभग कितना कार्य किया जाएगा, कार्य निकालना है यानी वर्क निकालना है। तो दोस्तों यहाँ पर मालूम है, द्रव्यमान मालूम है यानी एम का वैल्यू मालूम है, हाइट मालूम है 9.8 मीटर, ठीक है, और जी का वैल्यू लेंगे 9.8, तो फार्मूला लगाएंगे work equal to M G H, ठीक है। अब सभी का वैल्यू रखेंगे, एम का एक हो गया, जी का 9.8 लेंगे और एच का 9.8 मीटर दिया गया है। अब इसको सोल्व करेंगे तो 9.8 का होल स्क्वायर हो जाएगा, तो कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, दो हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन दोस्तों, एक व्यक्ति भूमि से 25 किलोग्राम का सामान उठाता है और इसे भूमि से 2.5 मीटर ऊपर सिर पर रख लेता है। यदि जी बराबर 10 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर हो तो सामान पर उसके द्वारा किए गए कार्य का मान क्या होगा? यहाँ पर भी दोस्तों कार्य निकालना है, द्रव्यमान मालूम है, एम का वैल्यू मालूम है, 2.5 मीटर ऊपर सिर पर रखता है, ऊंचाई भी मालूम है और जी का भी मालूम है, तो वही फार्मूला लगाएंगे, work equal to M G H, work equal to M G H, ठीक है। सभी का वैल्यू रखेंगे, एम का वैल्यू 25, जी का वैल्यू 10 और एच का वैल्यू 2.5, ठीक है। अब पॉइंट हटाएंगे तो 10 नीचे हो जाएगा, जीरो से जीरो कट गया, 25 25 से कितना हो जाएगा, 625 जूल, ठीक है। तो ऑप्शन तीन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सरल लोलक का आवर्तकाल टी है, यदि लोलक की लंबाई 21% बढ़ा दी जाए इसका आवर्तकाल कितना प्रतिशत बढ़ जाएगा? तो दोस्तों आवर्तकाल कितना प्रतिशत बढ़ जाएगा निकालना है। यहाँ पर सरल लोलक का आवर्तकाल टी दिया गया है, आवर्तकाल के बराबर क्या होता है, टी बराबर two pi under root L बटा जी होता है, यानी T directly proportional to under root L का हो जाएगा, ठीक है। अब लोलक की लंबाई इक्कीस प्रतिशत बढ़ा दी जाए तब दोस्तों निकालना है आवर्तकाल में कितना प्रतिशत वृद्धि होगा, तो T dash directly proportional to under root L कितना हो जाएगा, एक सौ इक्कीस एल बटा हंड्रेड हो जाएगा। रूट से बाहर करेंगे तो कितना हो जाएगा, ग्यारह बटा दस अंडर रूट एल हो जाएगा, ठीक है। अब दोस्तों प्रतिशत वृद्धि निकालेंगे, कैसे निकालेंगे, तो प्रतिशत वृद्धि बराबर हो जाएगा, इसको मैं दोस्तों इसको घटाएंगे यानी ग्यारह बटा दस, ग्यारह बटा दस root L minus root L बटा करेंगे अंडर रूट एल और गुणे सौ प्रतिशत निकालना है, ठीक है। अब यहाँ पर दोस्तों कितना हो जाएगा, रूट एल बटा दस बच जाएगा और दस नीचे आ जाएगा और अंडर रूट एल और गुणे सौ, रूट एल रूट एल कट गया, जीरो से जीरो कट गया, कितना बच गया दस, यानी दस प्रतिशत हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों इसका एक राइट आंसर हो जाएगा दस प्रतिशत, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, धातुओं की पतली चादरों के रूप में परिवर्तित किए जाने की क्षमता को क्या कहा जाता है?
तो दोस्तों इसका राइट आंसर फोर हो जाएगा, आघात वर्धनीयता कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, एक बिलियन में पानी की 320 ग्राम मात्रा में सैंतालीस ग्राम लवण की मात्रा है, द्रव्यमान प्रतिशत द्वारा विलयन की सांद्रता की गणना कीजिए। तो यहाँ पर द्रव्यमान प्रतिशत निकालना है, ठीक है। तो द्रव्यमान प्रतिशत बराबर हो जाएगा दोस्तों विलायक, विलायक बटा विलायक प्लस विलयन गुने सौ। तो विलायक कितना सैंतालीस है और विलायक प्लस विलयन, तो विलयन कितना 320 और गुने सौ। इसी को सोल्व करेंगे दोस्तों तो सोल्व करने पर आ जाएगा बारह पॉइंट एट जीरो प्रतिशत, ठीक है। तो दो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, एम कक्ष में शामिल हो सकने वाले इलेक्ट्रॉनों की अधिकतम संख्या कितनी होती है? तो एम कक्ष में शामिल हो सकने वाले इलेक्ट्रॉनों की अधिकतम संख्या बताना है कितनी होती है। तो दोस्तों याद रखिएगा के का होता है एक, ठीक है, एल का होता है दो, एम कक्ष का होता है तीन और एन कक्ष का होता है चार, ठीक है। अब फार्मूला याद रखिएगा कि किसी कक्ष में इलेक्ट्रॉनों की अगर अधिकतम संख्या निकालना हो तो फार्मूला होता है टू एन स्क्वायर। एन क्या लेंगे तो दोस्तों एम का कितना है तीन है, एम तीसरे नंबर पर है तो एन का वैल्यू तीन लेंगे, दो गुने थ्री का स्क्वायर कितना हो जाएगा अट्ठारह हो जाएगा, तो अट्ठारह इसका राइट आंसर तीन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन है साइकिल और कारों में बॉल बेयरिंग का प्रयोग होता है क्योंकि, क्यों प्रयोग होता है? तो दोस्तों क्योंकि जो है पहियों और धुरी के बीच संस्पर्श का प्रभावित क्षेत्र घट जाता है, ठीक है। तो तीन इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन किसी जल निकाय में घनत्व प्रवणता को दर्शाती है? तो कौन जो है किसी जल निकाय में घनत्व प्रवणता को दर्शाती है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर तीन हो जाएगा, पिनोक्लाइन, ठीक है। हेलोक्लाइन की बात करें दोस्तों तो हेलोक्लाइन जो है किसी जल निकाय में लवणता प्रवणता को प्रदर्शित करता है, ठीक है। थर्मोक्लाइन की बात करें तो दोस्तों थर्मोक्लाइन जो है किसी जल या वायु निकाय में गहराई के साथ तीव्र तापमान परिवर्तन को दर्शाती है, ठीक है। तो सभी को ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, एस एम पी एस का विस्तारण है, तो एम एस एम पी एस का फुल फॉर्म बताना है। तो स्विच मोड पावर सप्लाई होता है, तो एक इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, एक गलत थर्मामीटर पर बर्फ का गलनांक पाँच डिग्री सेल्सियस है एवं जल का क्वथनांक पंचानवे डिग्री सेल्सियस है। यदि यह थर्मामीटर किसी वस्तु का तापमान उनसठ डिग्री सेल्सियस ज्ञात करता है तो वस्तु का सही ताप क्या होगा? वस्तु का सही ताप निकालना है। तो यहाँ पर दोस्तों दोनों तरफ क्या है मान बराबर होगा, यानी दोस्तों यहाँ पर करेंगे fifty nine minus five, fifty nine minus five बटा पंचानवे माइनस फाइव बराबर हो जाएगा सी बटा हंड्रेड, ठीक है। अब इसी को सोल्व करेंगे तो सी बराबर आ जाएगा साठ डिग्री सेल्सियस, तो इसका राइट आंसर एक हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक रेडियोधर्मी पदार्थ की अर्धवायु दस दिन है, इसका अभिप्राय यह है कि, तो दोस्तों एक रेडियोधर्मी पदार्थ की अर्धवायु जो है दस दिन है, इसका अभिप्राय यह है कि बताना है। तो दोस्तों दस दिन में पदार्थ अपनी मूल मात्रा का आधा हो जाएगा, ठीक है, और शेष जो बचेगा आधा भाग तो विघटित होकर दस दिन में चौथाई हो जाएगा। तो एक बटा दो हो जाएगा दस दिन में और शेष जो है एक चौथाई हो जाएगा, ठीक है। तो दोनों को जोड़ेंगे कितना हो जाएगा, तीन बटा चार हो जाएगा। तो तीन बटा चार भाग का विघटन जो है बीस दिन में हो जाएगा, तो इसका राइट आंसर तीन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक आउंस बराबर है, तो एक आउंस बराबर कितना होता है, तो दोस्तों इसका राइट आंसर दो हो जाएगा, अट्ठाईस पॉइंट थ्री फाइव ग्राम होता है, ठीक है। चार सौ तिरपन ग्राम की बात करें दोस्तों तो चार सौ तिरपन ग्राम बराबर होता है सोलह आउंस होता है, सोलह आउंस के बराबर होता है चार सौ तिरपन ग्राम। अगर पाउंड में बात करें दोस्तों तो एक पाउंड होता है, ठीक है, एक पाउंड के बराबर होता है चार सौ तिरपन ग्राम यानी सोलह आउंस। दो पॉइंट दो पाउंड के बराबर कितना होता है, तो दो पॉइंट दो पाउंड के बराबर दोस्तों एक के जी होता है, एक किलोग्राम, और एक सौ उनसठ लीटर बराबर होता है एक बैरल, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अतिचालक का लक्षण है, अतिचालक का लक्षण जो है क्या होता है, तो शून्य पारगम्यता होता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर तीन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन दोस्तों अधिकथन ए में दिया गया है कि भारत में विद्युत वितरण कंपनियां विद्युत खपत की गणना जो है किलोवाट घंटा में करती है, तो ये दोस्तों सही है, ठीक है। कारण आर में दिया गया कि भारत में विद्युत प्रणाली 60 हर्ट्ज आवृत्ति पर काम करती है, ये दोस्तों गलत है, 50 हर्ट्ज आवृत्ति पर काम करती है, ठीक है। तो एक सही हो जाएगा और आर गलत हो जाएगा, तो तीन राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, 220 वोल्ट जनरेटर से एक बल्ब जुड़ा है, धारा 0.5 एम्पियर है, बल्ब की शक्ति क्या होगा। यहाँ पर वोल्ट दिया गया है और करंट दिया गया है, ठीक है। तो बल्ब की शक्ति निकालना है, पावर इक्वल टू क्या होता है, वी आई होता है, ठीक है। वी का वैल्यू 220 दिया गया, आई का वैल्यू 0.5 दिया गया, गुना करेंगे तो दोस्तों 110 वाट आ जाएगा, एक इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक मजदूर रेल की पटरी पर कार्य कर रहा था, एक लड़का कुछ दूरी पर अपने कान पटरियों पर रखकर जब मजदूर द्वारा की जाने वाली हथौड़े की आवाज़ को सुनता है तो उसे दो बार आवाज़ें सुनाई देती है, इसका कारण क्या है। तो दोस्तों इसका कारण जो है ध्वनि का वेग इस्पात में वायु की अपेक्षा अधिक है, ठीक है। तो एक इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन ए में दिया गया है, यदि फ्रीजर पर बर्फ इकट्ठी होती है तो रेफ्रिजरेटर में शीतलन बुरी तरह प्रभावित हो जाता है, ये सही है, ठीक है। कारण में दिया गया कि बर्फ एक दुर्बल चालक है, तो नीचे के कूटों को उपयोग करते हुए सही उत्तर देना है। तो दोस्तों यहाँ पर जो है कथन सही है और कारण भी सही है, और कथन ए का कारण जो है आर सही स्पष्टीकरण दिया गया है, तो एक इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है, जब दो समांतर समतल दर्पणों के बीच कोई वस्तु रख दी जाती है तो बनने वाले प्रतिबिंबों की संख्या क्या होगी? तो दोस्तों अगर दो समांतर समतल दर्पण के बीच जो है कोई वस्तु को रख दी जाती है तो बनने वाले प्रतिबिंबों की संख्या बताना है, तो अनंत होगा, ठीक है। इसका राइट आंसर फोर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक लड़का जूते पहने हुए हैं, उसका प्रत्येक जूता जमीन के साथ 200 सेंटीमीटर स्क्वायर क्षेत्र के संपर्क में आता है, तब जब यह दोनों पैरों को जमीन पर रखता है तो 9000 न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर का दाब उत्पन्न करता है, तो शरीर का द्रव्यमान क्या होगा? शरीर का द्रव्यमान यानी मास निकालना है। यहाँ पर दोस्तों दाब दिया गया है, यानी प्रेशर दिया गया 9000 न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर, और प्रत्येक जूता जो है जमीन पर रखते हैं तो 200 सेंटीमीटर का क्षेत्रफल यानी एरिया छेकता है, ठीक है। अगर दोनों जूता रखेगा तो कितना एरिया छेकेगा, तो दो गुने दो सौ यानी चार सौ सेंटीमीटर स्क्वायर। चार सौ सेंटीमीटर स्क्वायर को अगर मीटर में चेंज करेंगे तो दस पर पावर माइनस फोर मीटर हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर प्रेशर मालूम है तो प्रेशर बराबर क्या होता है, फोर्स बटा एरिया होता है। अब ए बराबर फार्मूला लगाएंगे एम गुने जी और बटा ए, सभी का वैल्यू रखेंगे तो नौ हज़ार हो गया पी बराबर, और एम का वैल्यू निकालना है, जी का वैल्यू दस लेंगे और ए का वैल्यू चार सौ गुने दस पर पावर माइनस फोर। अब इसी को सोल्व करेंगे दोस्तों तो सोल्व करने पर आ जाएगा कितना, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन तीन हो जाएगा छत्तीस के जी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है, परा उच्च आवृत्ति की तरंगें साधारणतः संचारित की जाती है। तो परा उच्च आवृत्ति की तरंगें साधारणतः जो है संचारित की जाती है किस रूप में, तो दोस्तों इसका राइट आंसर तीन हो जाएगा अंतरिक्ष तरंगों के रूप में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, यहाँ पर एफ या ई दिया गया है यानी फ्लुक्वेंस या तो इफोर्ट दिया गया है, यहाँ पर दोस्तों बीच में लोड दिया गया है और यहाँ पर इफोर्ट या फ्लुक्वेंस दिया गया है, ठीक है। तो किस श्रेणी का है, अगर दोस्तों सेंटर पर एल यानी लोड रहेगा तो द्वितीय श्रेणी में होगा, तो इसका राइट आंसर दो हो जाएगा। प्रथम श्रेणी में दोस्तों एफ बीच में होता है, ठीक है, और तृतीय श्रेणी में जो है ई रहता है बीच में, यानी इफोर्ट बीच में रहता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्न युग्मों में से कौन सुमेलित है, तो कौन जो है इसमें से सुमेलित है, तो फोर इसका राइट आंसर हो जाएगा ओजोन रिक्तता से होता है कैंसर, चर्म कैंसर रोग, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन निम्न तत्वों में से कौन जब वायु तथा अंधेरे में रखा जाता है तो स्वतः दीप्त हो उठता है, तो दोस्तों इसका राइट आंसर दो हो जाएगा श्वेत फास्फोरस। श्वेत फास्फोरस को दोस्तों जल में रखा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन दोस्तों हरी खाद के लिए सबसे उपयुक्त फसल कौन सा है, तो दो तीन इसका राइट आंसर हो जाएगा सनई, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कच्ची चीनी को रंग विहीन करने हेतु जिस चारकोल का प्रयोग किया जाता है वह है, तो कच्ची चीनी को जो है रंग विहीन करने हेतु जिस चारकोल का प्रयोग किया जाता है वह जो है एनिमल का चारकोल है, ठीक है, तो तीन इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वायु भरे गुब्बारों में हीलियम को हाइड्रोजन की अपेक्षा वरीयता दी जाती है क्योंकि, क्योंकि यह दोस्तों जो है वायु के साथ विस्फोट मिश्रण नहीं बनाता, ठीक है, तो फोर इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, ग्राफीन होता है, ग्राफीन जो है क्या होता है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर दो हो जाएगा, कार्बन का नैनो प्रतिरूप, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाइड्रोजन गैस का एक मोल ऑक्सीजन अधिक में जलकर 290 केजी ऊष्मा देता है, उन्हीं परिस्थितियों में 4 ग्राम हाइड्रोजन गैस के जलने से जो है कितना ऊष्मा उत्पन्न होगी? तो यहाँ पर दोस्तों एच टू हाइड्रोजन का एक मोल होता है, एच टू हाइड्रोजन का एक मोल होता है, यानी हाइड्रोजन का एक मोल बराबर कितना होता है, एक मोल बराबर हो जाएगा दो ग्राम, ठीक है, दो ग्राम हो जाएगा। अब चार ग्राम का निकालना है तो चार ग्राम में जो है, चार ग्राम में उत्पन्न ऊर्जा कितना हो जाएगा, तो दो सौ नब्बे गुने दो, तो कितना हो जाएगा पाँच सौ अस्सी के जी। तो इसका राइट आंसर तीन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एंजॉय नाम है विश्व के प्रथम क्लोन, तो ऊँट का है, ठीक है, एक इसका राइट आंसर हो जाएगा। निम्न में से कौन सी क्रिया संबंध वाष्पन से संबंधित है? तो कौन सी क्रिया जो है संबंध वाष्पन से संबंधित है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन दो, उष्मा शोषक क्रिया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन प्रायः जो भालू गलियों में तमाशा दिखाता है वह होता है, तो वह जो है रिच होता है, तो एक इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, एक साढ़ के वीर्य के कृत्रिम गर्भाधान हेतु रखना चाहिए, तो एक साढ़ के वीर्य के कृत्रिम गर्भाधान हेतु रखना चाहिए तरल नाइट्रोजन में, ठीक है, तीन इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन बीमारी का पता करने वाला यंत्र एम आर आई का मतलब होता है, एम आर आई का मतलब दोस्तों क्या होता है? तो एम से होता है मैग्नेटिक, are से होता है री रेजोनेंस और आई से क्या होता है दोस्तों, तो इमेजिंग होता है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन तीन हो जाएगा, चुंबकीय रेजोनेंस चित्रकरण, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन भारत में मलेरिया के पैंसठ प्रतिशत रोगियों के लिए निम्न में से कौन परजीवी उत्तरदायी है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर दो हो जाएगा, पी वाई वैक्स है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन हमारे शरीर में अम्लीयता तथा क्षारता के बीच जो तत्व संतुलन बनाए रखता है वह जो है कौन सा तत्व है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन एक हो जाएगा फॉस्फोरस, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन दोस्तों जीन है, तो दोस्तों जीन क्या है? तो जीन जो है एक डीएनए का एक भाग है, तो एक इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, अब देखेंगे जीके का क्वेश्चन। तो क्वेश्चन है जलवायु परिवर्तन सूचकांक 2023 में भारत एक स्थान उछलकर कितने स्थान पर पहुंच गया है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर दो हो जाएगा, सातवें स्थान पर, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, मर्सर द्वारा जारी जीवन गुणवत्ता सूचकांक 2023 के अनुसार भारत में किस शहर में जीवन की गुणवत्ता सबसे अच्छी है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर फोर हो जाएगा हैदराबाद। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, किस देश ने भारत सहित 33 देशों के नागरिकों के लिए वीजा आवश्यकताओं को समाप्त कर दिया है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर तीन हो जाएगा ईरान, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, शेख नवाज की मृत्यु के बाद कुवैत का नया अमीर कौन बना? तो शेख नवाज की मृत्यु के बाद जो है कुवैत का नया अमीर कौन बना है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर तीन हो जाएगा शेख मिसाल, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत की पहली सिक्स लेन स्टील स्लैग आधारित सड़क का निर्माण किया गया है। यह जो है एन एच सिक्स से किसको जोड़ता है? तो एन एच सिक्स जो है किसको जोड़ता है? हजीरा बंदरगाह को, ठीक है। एक इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन है अक्टूबर 2023 में भारत का औद्योगिक उत्पादन वृद्धि बढ़कर 16 महीने के उच्चतम स्तर पर पहुंच गई है। कितना प्रतिशत पर, पर पहुंच गई है? तो ग्यारह पॉइंट सात प्रतिशत। तो इसका राइट आंसर दो हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कॉर्पोरेट सामाजिक जिम्मेदारी के लिए राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार 2023 किसे प्रदान किया जाएगा? तो दोस्तों कॉर्पोरेट सामाजिक जिम्मेदारी के लिए जो है राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार 2023 जो है किसे प्रदान किया जाएगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर तीन हो जाएगा, सोशल माइनिंग कॉर्पोरेट लिमिटेड को, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन है विश्व रेडियो संचार सम्मेलन 2023 का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर दो हो जाएगा मोहम्मद अली रामसी को, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन है किसने एफ I D E विश्व रैपिड शतरंज चैंपियनशिप 2023 जीती है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा, तो इसका एक आंसर हो जाएगा मैग्नस कार्लसन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, भारत और किस देश ने अपने एक साल के इतिहास में अब तक का सबसे छोटा टेस्ट मैच खेला है जो 107 ओवर यानी 642 गेंद में समाप्त हो गया है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर फोर हो जाएगा दक्षिण अफ्रीका। तो दोस्तों आज की वीडियो यहीं तक रहने देते हैं, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करेगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लीजिएगा। जय हिंद।